अस्सलाम वालेकुम। आपने एक बात हर यूट्यूबर से सुनी होगी कि यूट्यूब जो है वो नए यूट्यूबर्स को प्रमोट करता है, लेकिन कब प्रमोट करता है, कैसे प्रमोट करता है और आपका YouTube channel कब प्रमोट होगा, ये मैं आपको बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। मेरा नाम है काशिफ मजीद। अगर आप चैनल पर न्यू हैं आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। ये हमारा सेकंड YouTube channel है के एम यूट्यूब। चलिए बात करते हैं कि यूट्यूब हमें कब प्रमोट करता है। और एक सवाल होता है कि यार मुझे तो जो है ना हजार साल हो गए वीडियोस अपलोड करते, मुझे तो कभी यूट्यूब ने अपने जो है ना प्रमोट नहीं किया। साथ ही साथ लोग कहते हैं कि यार मैं जो है वो काफी अरसे से काम कर रहा हूं, लेकिन मैंने देखा है एक YouTube channel है बिल्कुल नया नया बना है और अभी उस पर थोड़े से जो है ना वीडियोस हैं, लेकिन उसकी वीडियोस वायरल जा रही हैं और मेरी वीडियोस वायरल नहीं जा रही और कंटेंट भी सेम है। मजे की बात यह होती है कि यार मैंने जो कंटेंट बनाया हुआ है और जो उसने बनाया सेम है, उसकी वीडियोस वायरल जा रही हैं और मैं सेम कैटेगरी में काम कर रहा हूं, लेकिन मेरी वीडियो वायरल नहीं जा रही। तो इसमें क्या रीजन होता है ये मैं आपको बताने वाला हूं। सबसे पहले बात करते हैं कि आपका जो YouTube channel है ये यूट्यूब कब प्रमोट करता है, ठीक है। तो बेसिकली यूट्यूब जो है वो खुद चाहता है कि वो नए चैनल्स को आगे लाए और पुराने जो चैनल सेटल हो जाते हैं, जैसे कि मेरा है या कोई भी यूट्यूबर होता है जिसका बड़ा YouTube channel हो जाता है, तो यूट्यूब कहता है कि यार ये सेटल है, ठीक है, अब नए चैनल्स को सामने लाएं ताकि वो अपने बिजनेस को ग्रो करें। तो आपका YouTube channel कैसे प्रमोट होगा ये बताता हूं। टोटल अगर आपकी कैटेगरी है गेमिंग let's suppose, ठीक है, उसमें पाकिस्तान के अंदर टोटल let's suppose नए YouTube channel जो होंगे वो हजार बारह सौ काम कर रहे होंगे। ऐसा तो नहीं है कि आपका सिर्फ अकेला YouTube channel है जो कि जो है ना नया YouTube channel है गेमिंग के हवाले से, आपके साथ बहुत से यूट्यूबर्स होंगे जो कि काम कर रहे हैं और हर यूट्यूबर ये चाहता है कि मेरा YouTube channel ग्रो करे। अब यूट्यूब ने ऐसा तो नहीं करना कि हजार बारह सौ YouTube channel को प्रमोट करेगा, ठीक है। वो क्या करता है कि अगर हजार चैनल है गेमिंग से रिलेटेड पाकिस्तान के अंदर बिल्कुल न्यू चैनल्स हैं जो कि काम कर रहे हैं, तो वो उनमें से जस्ट एक या दो चैनल्स को प्रमोट करते हैं, ठीक है। अब आप क्या करते हैं, जब वो प्रमोट हो जाते हैं चैनल्स तो आप उनको देखते हैं, फिर आप कहते हैं कि यार इनका क्यों चैनल प्रमोट हो गया, तो इनकी रीजन क्या होती है। बेसिकली इनका रीजन ये होता है कि यूट्यूब जस्ट ये देखता है कि आपके YouTube channel के ऊपर यूनिक कंटेंट कितने हैं, या तो आपका चैनल यूनिक होना चाहिए या फिर आप कंसिस्टेंसी से जो है ना वो वीडियोस अपलोड कर रहे हो। ये दो चीजें यूट्यूब देख रहा होता है। अगर आपके चैनल के ऊपर यूनिक कंटेंट है तो ये ज्यादा मैटर करता है। अगर आपके चैनल के ऊपर यूनिक नहीं है, आप जो है वो कंसिस्टेंसी से एक अच्छी वीडियोस बना रहे हैं, ठीक है, वो भी मैटर करता है। अब कुछ लोग होते हैं वो क्या कर रहे होते हैं कि काफी जो सीनियर यूट्यूबर्स होते हैं उनकी वीडियोस को कॉपी पेस्ट कर रहे होते हैं, ठीक है। वो कंसिस्टेंसी के चक्कर में एक डेली वीडियो डालनी है, इस चक्कर के अंदर काफी सीनियर यूट्यूबर्स की वीडियोस देखते हैं, बस उसी तरह की वीडियो बनाई और यूट्यूब पे अपलोड कर दी। हर उस टॉपिक को टच कर रहे होते हैं जो कि सीनियर यूट्यूबर्स ने बनाया होता है। तो इस तरह से यूट्यूब आपके चैनल को प्रमोट नहीं करता। आपने करना क्या होता है कि आप कोई भी टॉपिक देखते हैं, let's suppose आपने देखा जी how to create YouTube channel, अब उसमें मेरी भी वीडियो बनी होगी, उसके अलावा बहुत से यूट्यूबर्स की बनी हुई है। आपने क्या करना है, आपने उसके अंदर अपनी क्रिएटिविटी दिखानी है। आप वहां पर यह कर सकते हैं कि YouTube channel बनाने से लेकर वीडियो अपलोड करने तक का तरीका मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। YouTube channel बनाना, उसकी सेटिंग्स करना, उसका लोगो, हर एक चीज इसी वीडियो में आपको मिलेगी। तो ऐसे आपने कुछ ना कुछ यूनिक करना होता है, इसको यूनिक कहते हैं। ये नहीं है कि आपने कोई <laughs> आसमान से कोई चीज नहीं ले आनी है, वही चीज़ें होती हैं, लेकिन उसको अपने अंदाज से पेश करना होता है। तो यूट्यूब क्या कर रहा होता है कि वो उसका जो एल्गोरिदम है वो बेसिकली ऐसे चैनल्स को पिक कर लेता है। अगर आपके हज़ार चैनल काम कर रहे हैं गेमिंग से रिलेटेड, अगर आपका YouTube channel है जो कि बाकियों से थोड़ा सा अप, जो है ना यूनिक है, बाकियों से अच्छा काम कर रहा है, तो ऑटोमेटिक आपका चैनल पिक हो जाएगा और फिर आपके चैनल के ऊपर ऑटोमेटिक किसी दो तीन वीडियोस के ऊपर जो है ना इंप्रेशन आना शुरू हो जाते हैं। मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था, जो रेगुलर रेगुलर काम कर रहे होते हैं सारों के साथ ऐसा ही होता है, ठीक है। और यूट्यूब फिर ऑटोमेटिकली इंप्रेशन देता है और आपके चैनल पे वीडियोस पे व्यूज आना शुरू हो जाते हैं। अब आपकी वीडियो पे व्यूज आए, बाकी हजार बंदा देखेगा, वो कहेगा मेरे क्यों नहीं आ रहे, मेरा भी तो कंटेंट गेमिंग है। तो उनको पता नहीं होता कि भाई वो जो है ना जो बस कॉपी पेस्ट लगे हुए हैं इसलिए यूट्यूब व्यूज नहीं दे रहा उनके चैनल पे, ठीक है। तो एक चीज होती है आपके चैनल पे रीयूज कंटेंट ना हो, यानी कि आपने बस किसी का उठा उठा के ना डाला हो, आपने खुद बनाया हो, फिर आपने उसके अंदर क्रिएटिविटी दिखाई हो, तो ऑटोमेटिक आपका चैनल जो है वो ग्रो करता है। अच्छा, जो मुझे चीज लगती है वो ये है कि यूट्यूब हर एक YouTube channel को, ठीक है, चाहे वो ए, कैसा भी कंटेंट डाल रहा है, यूट्यूब उसको प्रमोट करने का मौका जरूर देता है। मेरे साथ जितने भी मेरे चैनल्स हैं उन पे यही हुआ है कि यूट्यूब ऑटोमेटिकली जो है वो सिर्फ मेरा ये YouTube channel नहीं है जिस पे आप मुझे देख रहे होते हैं, ठीक है, ये जो दो YouTube चैनल्स हैं और भी मैं YouTube channel पे काम कर रहा होता हूँ विदाउट फेस, ठीक है। तो अब यूट्यूब क्या करता है कि उस पर भी हमें ग्रो करने का मौका दे रहा होता है। अब आपका किसी भी कैटेगरी में YouTube channel फॉल करता है, जस्ट आपको करना क्या है कि अपनी आंखें और दिमाग खुले रखने हैं। आप देखें कि यूट्यूब पे अब अगर किसी भी आपकी वीडियो पे इंप्रेशन बढ़ना शुरू हो जाते हैं, ठीक है, और आपका सीटीआर कम आ रहा है, यानी कि क्लिक थ्रू रेट अच्छा नहीं आ रहा, तो इसका मतलब आपका थंबनेल अच्छा नहीं है, क्योंकि थंबनेल की वजह से ही क्लिक आता है ना। तो आप क्या करें, उसका थंबनेल चेंज कर दें। बहुत से लोग मैंने ऐसे देखे हैं जो कि माशाल्लाह एक दफा वीडियो लगा देते हैं, उसके बाद कभी वीडियो को ओपन करके नहीं देखते, ठीक है, कि व्यूज क्यों नहीं आ रहे, उसकी जो है ना एनालिटिक्स नहीं देखते। अगर आप ऐसे करते हैं कि बस वीडियो लगाई उसके बाद भूल गए, तो भाई फिर आपका चैनल जो है ना मुश्किल है कि आपका चैनल ग्रो करे। अगर आप उसके ऊपर वापस आते हैं, आप एनालिटिक्स देखते हैं अपने, ठीक है, आप सारी रिपोर्ट देखते हैं डेली की कि भाई मेरे चैनल पे क्या चल रहा है। यूट्यूब स्टूडियो इसीलिए होता है कि वहां पर सारी रिपोर्ट्स आ रही होती है। आप चेक करें कि इस चैनल पे क्यों व्यूज नहीं आ रहे, इस पे जो है ना इंप्रेशन कितने आए थे, सीटीआर कितना रहा है, यूनिक व्यूवर्स कितने आ रहे हैं, ये सारी चीजें अगर आप चेक कर रहे होते हैं, आप डेली जो है ना हर चीज को एनालाइज करते हैं, तो ऑटोमेटिक आपको पता लगता है कि मेरी यहां पर गलती है, मेरा ये थंबनेल नहीं ठीक, मेरी इस वीडियो में मैंने ये चीजें ठीक नहीं कही, ठीक है। तो ऑडियंस रिटेंशन ऊपर नीचे हो रहा होता है कि ऑडियंस रिटेंशन यहां पर ऑडियंस ने नहीं देखा, मुझे क्यों नहीं देखा, आप उस बात को समझें। अच्छा, आपको लगता है हाँ ये चीज मैंने गलत बोली है तो इसलिए लोगों ने नहीं देखा, ठीक है। तो ये है कि आप मतलब आपने कुछ एक्स्ट्रा बोल दिया तो आप नेक्स्ट टाइम वो ना करें। तो ऐसी जो चीजें होती है, इन चीजों को अगर आप एनालाइज करते हैं तो आपको प्रमोट करने का यूट्यूब मौका देगा और आप उस चीज को अगर पिक कर लेते हैं तो आपका चैनल इंशाल्लाह जरूर ग्रो करेगा, ठीक है। ये तो ग्रोथ की होगी कि जी यूनिक कंटेंट होना चाहिए और साथ कंसिस्टेंसी होनी चाहिए। साथ एक चीज मैं आपको बताऊं, क्योंकि मैं इस चीज पे भी जो है ना बिलीव करता हूं, यूट्यूब के ऊपर जो है वो आपका बात करने का अंदाज, ठीक है, आपकी वीडियो बनाने का अंदाज, ये चीजें भी मैटर कर रही होती है। साथ ही साथ आपकी थोड़ी बहुत लक भी मैटर कर रही होती है। ऑल्दो मुझे इतना कोई बिलीव नहीं है कि लक जो है वो उसी की वजह से सब कुछ होता है, लेकिन ये है कि थोड़ा बहुत यहां पर फैक्टर होता है, ठीक है। आपको कुछ ना कुछ ऐसा है कि टेन परसेंट या फाइव परसेंट जो है ना वो आपकी लक भी है। किसी कुछ यूट्यूब चैनल्स मैंने देखे जो कि बिल्कुल ऐसे ही काम कर रहे होते हैं, गलत है, बस ऐसे ही डाल रहे होते हैं वीडियोस, लेकिन वो भी जो है ना यूट्यूब पे ग्रो हो जाते हैं। तो ये है कि उस पर थोड़ी बहुत आपकी लक भी जो है ना मैटर करती है। लेकिन जो यूट्यूब चैनल ऐसे होते हैं जो ऐसे ही अपलोड करते हैं वीडियो से ग्रो हो जाते हैं तो वो फिर कंसिस्टेंसी ग्रो नहीं होते, ठीक है, क्योंकि उनके पास कंटेंट नहीं होता तो वो कुछ अच्छा डालते नहीं है, तो फिर वो जो है चैनल डेड हो जाता है। तो ये चीज़ है कि आप रीयूज कंटेंट ना करें, आप जो है वो यूनिक कंटेंट बनाएं, उसके बाद कंसिस्टेंसी रखें अपने जो है ना कंटेंट के अंदर। और कंसिस्टेंसी पे एक चीज़ बता दूं, ऐसा नहीं है कि कंसिस्टेंसी जो है ना डेली वीडियोस अपलोड करने को कहते हैं। आप एक दिन में वीडियो अपलोड करते हैं वो भी ठीक है, आप दो दिन बाद करते हैं वो भी ठीक है, ठीक है। बस ये है कि आप जैसे ही वीडियो अपलोड कर रहे हैं वैसे ही आप करते जाएं। ऐसा नहीं है कि आपने महीना ब्रेक ले ली, फिर आपने अगले दिन आके दस वीडियोस डाल दी, फिर आप जो है ना तीन दिन गायब हो गए, ऐसा नहीं, ठीक है। अगर आप दो दिन बाद एक अपलोड करते हैं तो दो दिन बाद एक अपलोड करते जाएं, अगर हफ्ते बाद करते हैं तो हफ्ते बाद करते जाएं, कोई इशू नहीं होगा। अगर आपको ये चीज़ें समझ आई हैं तो वीडियो को लाजमी से लाइक करें, इन चीज़ों पर इंप्लीमेंट करें, इंशाल्लाह आपके चैनल पर व्यूज आना शुरू होंगे और ग्रोथ होगी आपके चैनल की। और फिर आपके ने जो है ना आके इस वीडियो के नीचे बताना है कि भाई आपके इस चीज़ की वजह से, इस पर इंप्लीमेंट करने की वजह से आपका मेरा जो चैनल है वो ग्रो कर रहा है। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाजमी से लाइक कीजिएगा। अगर आपने हमारे कोर्सेज करने हैं फेसबुक, फाइवर, यूट्यूब या फिर यूट्यूब एसईओ से रिलेटेड, तो आपको ये जो व्हाट्सएप नंबर मिल रहा है यहाँ पर आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। कोर्स के अलावा कोई भी बात करनी है मुझे इंस्टाग्राम पर रीच आउट कर सकते हैं। इंस्टाग्राम आईडी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, अपना रखिएगा बहुत सारा ख्याल। अल्लाह हाफ़िज़।